Hello friends, welcome to Education Channel. Today is September 9 and we will see today's current affairs and analysis. नमस्कार दोस्तों, आज है सितंबर 9, आप सभी का स्वागत है और आज हम बात करेंगे Current affairs and Analysis का। लेकिन सबसे पहले इंपॉर्टेंट चीज़, इंपॉर्टेंट चीज़ ये है कि तीन दिन पहले जो एक इंटरनेशनल रिलेशंस पे क्वेश्चन दिया था मैंने कि भारत की जो फॉरेन पॉलिसी है उसके ऊपर एंड then जो नॉन अलाइनमेंट मूवमेंट है, नाम जिसे बोलते हैं गुट निरपेक्षता, उसके संबंध में मैंने क्वेश्चन दिया था और सेम लाइन पे आज एक एडिटोरियल नाम के ऊपर, नॉन अलाइन मूवमेंट के ऊपर इस एडिटोरियल में कवर किया गया है। इसका मतलब ये है कि जो यहाँ पे मेंस का मैं आपको क्वेश्चन दे रहा हूँ, जो क्वेश्चंस मैं आपको प्रोवाइड कर रहा हूँ, जिसके के ऊपर मैं आपको कह रहा हूँ कि आप उस पर सोचिए, अपने आंसर प्रिपेयर करिए, तो कहीं ना कहीं जो बाकी भी लोग हैं, जो एक्सपर्ट्स भी हैं, जैसे फॉर एग्जांपल इस पेपर में भी एडिटोरियल एक फॉरेन जो एक काफ़ी जाने माने व्यक्ति हैं उनके द्वारा लिखा गया है। तो इसीलिए मैं बार बार कहता हूँ, जो भी आपको मैं मेंस का क्वेश्चन देता हूँ उस पर अपने आंसर्स ज़रूर प्रिपेयर किया करिए। अगर आंसर नहीं लिख पा रहे हैं पूरा तो कम से कम उसके ऊपर रिसर्च किया करिए। तो जिन भी स्टूडेंट्स ने फॉरेन पॉलिसी के ऊपर, इंटरनेशनल रिलेशन के ऊपर और नॉन अलाइन मूवमेंट के ऊपर अपने आंसर तैयार किए थे, तो वो आज के सेशन में देखेंगे how it's it has benefited them. और साथियों, जो नए हमारे साथी चैनल से जुड़े हुए हैं, इस चैनल को सब्सक्राइब करेंगे, शेयर करेंगे। हमारी यही कोशिश रहती है कि इसमें एनालिसिस के साथ साथ अगर आप एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं तो उससे रिलेटेड जो इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है वो हम लोग कवर कराते चले और एंड में एक क्वेश्चंस मैं रखता हूं जो कि आपकी क्रिटिकल थिंकिंग को डेवलप करता है, चाहे आप एग्ज़ाम दे रहे हो या ना दे रहे हो, लेकिन एक balance point of view life में या आपके काम के क्षेत्र में रहना चाहिए। कल हम लोगों ने कवर किया था जो हाइपर सोनिक मिसाइल थी उसके बारे में और उससे रिलेटेड जितने भी टेक्निकल कॉन्सेप्ट थे उसके ऊपर, और मैंने कहा था कि आप थोड़ा उस पर रिसर्च करिएगा। एक क्वेश्चन भी दिया था मेंस का, तो मैं उम्मीद करूंगा कि उस पर जो हमारे स्टूडेंट्स हैं, सब्सक्राइबर हैं, उस पर काम कर रहे होंगे, या तो आंसर राइट कर लिख रहे होंगे या फिर अपना जो कंटेंट है वो तैयार कर रहे होंगे। और मैंने ये भी बोला था जो मिसाइल मैन है भारत के एपीजे अब्दुल कलाम जी, उनको माना जाता है। सो ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि उसके ऊपर आपकी अच्छी अंडरस्टैंडिंग रहे। Now let's see today's news. पहली न्यूज़ है डायरेक्टली भारत चाइना से रिलेटेड, इंडिया चाइना से रिलेटेड रिलेटेड है। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि जो कल भी मैंने कॉन्सेप्ट कवर किया, या वेपन्स के बारे में, रफाल जेट के बारे में, या फिर मिसाइल्स के बारे में, ये बहुत अच्छा टाइम है कि आपको बहुत अच्छी जानकारी इसके ऊपर हो जाए। सो, क्या इसमें न्यूज़ आई है? न्यूज़ is that जो लद्दाख बॉर्डर है वहाँ पे, वो पैंगोंग है साउथ साइड में, वहाँ पे क्लेम किया था जो चाइनीज़ आर्मी है कि इंडियन आर्मी ने वहाँ पे हवा में फायरिंग की है। इंडियन आर्मी का वर्जन आ चुका है, कल उनका वर्जन आया और उसमें यह कहा कि जो पीएलए है जो चाइनीज़ आर्मी है उन्होंने भारत की एक जो पहाड़ी है जहाँ पे भारत का कब्जा है वहाँ के उसके ऊपर अटैक करने की कोशिश की और भारत ने बिना किसी फायरिंग के उसको रजिस्ट किया। इनफैक्ट इंडियन आर्मी का ये कहना है कि जो चाइनीज़ आर्मी है उनके द्वारा फायरिंग की गई है और उनके द्वारा ट्रांसग्रेशन किया गया है। सो, दोनों के कॉन्ट्रेडिक्टिंग स्टेटमेंट्स हैं। एंड ये भी मैं आपको बता दूं कि लगातार अभी हमारे डिफेंस मिनिस्टर जो है उनकी वार्ता हुई थी चाइनीज़ डिफेंस मिनिस्टर के साथ, कहाँ पे? मॉस्को में। मॉस्को में क्यों? क्योंकि एससीओ की मीटिंग थी। एससीओ वगैरह मैं आपको समझा चुका हूँ, शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन। Now अब क्या बड़ी न्यूज़ है, अब या इस आज ही मैं बताऊंगा आपको। अगली न्यूज़ है जो भारत के एक्सटर्नल अफेयर्स मिनिस्टर है वो मॉस्को पहुंच रहे हैं, वहाँ पे एससीओ के जो संबंधित मिनिस्टर है उनकी मीटिंग होने जा रही है। सो ये बहुत काफ़ी ज़्यादा डेवलपमेंट चाइना और भारत के बीच में लद्दाख सेक्टर में हो रही है। और एक और मैं आपको बात बता दूं, जब भारत ने बहुत तगड़ा स्टैंड लिया इसमें, एकदम फर्म रहा, गोली की जवाब गोली से देंगे और अगर चाइना एक भी कदम बढ़ाएगा तो भारत भी पूरा कदम बढ़ाएगा। तो उसके बाद जो चाइनीज़ गवर्नमेंट है उनका वर्जन आया है, वो खुद कह रहे हैं कि विंटर आने वाला है, मतलब सर्दियाँ आने वाली है अक्टूबर नवंबर में। और जो जगह है ये जो लद्दाख जहाँ की बात हो रही है पैंगोंग, ये 4000 मीटर के ऊपर है, ये करीब सत्रह अठारह हज़ार फीट, और वहाँ पे बिल्कुल भी रहने लायक हालात नहीं रह जाते हैं। तो चाइनीज़ आर्मी कहीं ना कहीं डर रही है कि अगर ठंडी आएगी तो उनके जो सोल्जर्स हैं उनको उतना अनुभव नहीं है। भारत सियाचिन में और लद्दाख में लगातार कई सालों से एक्टिव है। सो भारत फोर्स को, इंडियन फोर्स को आ, है आदत। सो चाइनीज़ ने ये कहा है कि ये कोशिश बातचीत के माध्यम से इस इशू को सॉल्व किया जाए जिससे कि दोनों ही फोर्सेस अपनी अपनी जगह पे जा पाए। सो let's see, बहुत कुछ देखने को इसमें मिलेगा और हमें बहुत अपडेट रहना है इसके बारे में, चाइना और इंडिया का जो वो है। Let's see the next news. The next news is regarding a survey. ये सर्वे किसने कराया है? नेशनल स्टैटिस्टिकल ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा ये सर्वे किया गया। Now national statistical organisation क्या है? ये एक इंस्टीट्यूशन है जो मिनिस्ट्री है, statistic, ministry of statistics and programme implementation, इनके अंदर में पहले कई ऑर्गेनाइजेशन हुआ करते थे सर्वे कराने के लिए। पहले क्या क्या ऑर्गेनाइजेशन थे? एक सीएसओ ऑर्गेनाइजेशन था, सेंट्रल स्टैटिस्टिकल ऑर्गेनाइजेशन, आप देख सकते हैं इसमें, और एक था नेशनल सैंपल सर्वे ऑर्गेनाइजेशन। इन दोनों को मर्ज करके एक सिंगल एंटिटी बनाया गया है, नेशनल स्टैटिस्टिकल ऑर्गेनाइजेशन। इसको बनाया गया 2015 के आसपास, इस प्रोसेस को किया गया। ना इन्होंने एक सर्वे किया। क्या सर्वे किया इन्होंने? इन्होंने सर्वे किया है हायर जो Education है हाउस होल्ड्स में उसके ऊपर। और ये सर्वे ये बता रहा है कि जो भारत में जो पढ़ाई का स्तर है और इनफैक्ट जो इंटरनेट का पेनिट्रेशन है पढ़ाई के लिए जो इस्तेमाल हो रहा है उसमें कितनी भिन्नता है। सो ये एक्सप्लेन इन्होंने किया है। और फिर ये कह रहे हैं कि जो इंटरनेट का यूज़ है उसमें से जितना भी इंटरनेट का यूज़ है मैक्सिमम 42% वो शहरों में है और रूरल इंडिया में मात्र उसका 15, ओनली 15% एक्सेस है। So what it is stressing on, it's stressing on that, uh, जो इंटरनेट का यूज़ है, इंटरनेट की रीच है, वो गांव में भी बढ़े। कोरोना में आपको मालूम है कि मैक्सिमम जो स्कूल्स हैं या Education है वो इंटरनेट के थ्रू हो रहा है, ऑनलाइन हो रहा है, यूट्यूब के थ्रू हो रहा है। तो सो ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि गांव में जो बच्चे हैं और शहरों में भी जहाँ तक ये नहीं पहुँचा है इंटरनेट, वहाँ तक पहुँचे और फास्ट इंटरनेट पहुँचे, जिससे कि बफरिंग हो सके। जूम जैसे सॉफ्टवेयर हैं या यूट्यूब जैसे सॉफ्टवेयर हैं, वहाँ पे बच्चे वीडियो देख के, स्टूडेंट्स वीडियो देख के अपनी पढ़ाई कर सके। सो इस सर्वे से ये निकल के आया है। सो आप इसको यूज़ कर सकते हैं, मेंस में या कहीं पे भी क्वेश्चन आएगा तो आप उसको यूज़ करेंगे। और मैंने आपको यही बता दिया कि what is N S O and, uh, उसमें कौन-कौन से ऑर्गेनाइजेशन मर्ज किए हैं। This is a news regarding the revenue, economic से संबंधित है, लेकिन ये एक पर्टिकुलर स्टेट की है। कौन सी स्टेट की है? ये दिल्ली की है। इसमें क्या कह रहे हैं? इसमें ये कह रहे हैं कि जो रिवेन्यू है, जो आमदनी है, वो अगस्त में भी कम रही है पिछले साल के कंपैरिजन में। फिर ये कह रहे हैं कि अप्रैल से मई, मई से जून और जून से जुलाई में बढ़ा था, उसके बाद में अगस्त में कम हो गया है। नाउ कहाँ कौन, कौन कौन से सोर्सेज से टैक्स कलेक्शन की बात कर रहे हैं? ये पांच सोर्सेज से टैक्स कलेक्शन की बात कर रहे हैं। कौन कौन से हैं? जीएसटी लागू होने के बाद में आपको मैं बता चुका हूँ कई बार कि काफ़ी सारे इनडायरेक्ट टैक्स जीएसटी में ही आ गए हैं, वो अलग से नहीं लगाए जाते हैं। तो कौन कौन से टैक्स लगे हैं? ये पेट्रोल और डीजल पे जो वैट लगता है उसका रिवेन्यू है, जीएसटी का है, एक्साइज टैक्स जो शराब वगैरह पे लगता है वो है, स्टैम्प्स एंड रजिस्ट्रेशन टैक्स है, एंड मोटर व्हीकल टैक्स है जो गाड़ी वगैरह पे आप खरीदते हैं उस समय उस पे जो लगता है वो है। तो ये पांच टैक्सेस को मिला के जो रिवेन्यू हुआ है गवर्नमेंट का वो कम हुआ है अगस्त में। एंड then एक और ये बात कह रहे हैं कि दिल्ली गवर्नमेंट थर्ड पार्टी एक एक्सपर्ट हायर करने जा रहे हैं जो इनको ये बताएंगे कि जीएसटी के माध्यम से कैसे ज़्यादा टैक्स कलेक्शन हो। ऑलरेडी मैं बता चुका हूँ कि ऑलरेडी जीएसटी काउंसिल में इशू चल रहा है जो इस साल में जीएसटी कंपनसेशन पे करने को लेके। सो दिल्ली गवर्नमेंट ने ये अच्छा इनिशिएटिव लॉन्च किया है कि खुद से ही कोशिश कर रहे हैं कि ज़्यादा से ज़्यादा जीएसटी उनका टैक्स रिवेन्यू बढ़े। ना हम बात करेंगे अब एडिटोरियल की, देखते हैं क्या क्या एडिटोरियल है। पहला एडिटोरियल है ये है पार्लियामेंट से रिलेटेड। पार्लियामेंट में क्या है? पार्लियामेंट में ये है कि सितंबर 14 से जो पार्लियामेंट है उसकी बैठक शुरू होने वाली है, उसकी सिटिंग, उसका सेशन शुरू होना होना है। और ये कितने दिनों के बाद हो रही है? ये करीब 175 डेज़ के बाद हो रही है। कितना है कॉन्स्टिट्यूशन के अकॉर्डिंग? कॉन्स्टिट्यूशन के अकॉर्डिंग 6 महीने यानी कि 180 डेज़ के अंदर अंदर हो जाना चाहिए। तो पिछली बैठक थी सितंबर 14 से 175 डेज़ पहले हुई थी। नाउ क्या है इसमें? इसमें मैं ऑलरेडी आपको बता चुका हूँ जो क्वेश्चन our है वो नहीं होने वाला है, सिर्फ जो लिखित क्वेश्चन है उनका आंसर दिया जाएगा। जीरो आवर जो पहले एक घंटे का होता था वो सिर्फ अब आधे घंटे का रहेगा। और फिर ये बता रहे हैं कि किस तरीके से कोरोना के जो प्रिकॉशंस हैं वो भी लेने पड़ेंगे।
फिर बीच में ये जो था कि क्वेश्चन our पूरा होना चाहिए, तो रिसेंटली जो अभी स्टेट गवर्नमेंट के जो लेजिस्लेचर थे, जो विधानसभा थी केरला, राजस्थान, पंजाब की, इनकी, इनका सेशन हुआ, वहाँ पे भी question hour because of corona नहीं हुआ। फिर ये राइटर क्या कहते हैं, राइटर ये कहते हैं कि जो इंपॉर्टेंट इशू है देश के सामने जो पार्लियामेंट में डिस्कस होना चाहिए, उसमें चाइना के इशू पे होना चाहिए, जीएसटी इशू पे होना चाहिए, कोरोना के इशू पे होना चाहिए और इकोनॉमिक इशू पे होना चाहिए। सो ये राइटर कह रहे हैं। उसके अलावा ये कह रहे हैं कि ऑर्डिनेंसेस हैं, ऑर्डिनेंस मीन्स अध्यादेश होता है, जब पार्लियामेंट की बैठक नहीं चल रही होती है, पार्लियामेंट का सेशन नहीं चल रहा होता है और सरकार को कुछ बिल्स लागू करने होते हैं इमीडिएटली, तो वो ऑर्डिनेंस के माध्यम से करते हैं। आप हमें बताएंगे, आप बताइए कमेंट में कि ये कौन से, अगर ये किसी आर्टिकल के तहत है तो कौन सा आर्टिकल है जिसके तहत इसका प्रावधान किया गया है या कौन से रूल के तहत ऑर्डिनेंस का प्रावधान है। नाउ ग्यारह ऐसे बिल है जो इन ऑर्डिनेंसेस को रिप्लेस करेंगे। सो ऑर्डिनेंसेस को रिप्लेस करने के लिए बिल लाना है। और दूसरा ये भी है PM care fund, PM care fund पे जजमेंट भी आया था, मैंने कई दिन पहले बता चुका हूँ कि ये उस परव्यू में नहीं आता है, तो उसके ऊपर भी डिस्कशन की बात ये राइटर कह रहे हैं। सो कई सारे इश्यूज़ हैं, बहुत सारे इश्यूज़ हैं और हम देखेंगे पार्लियामेंट में क्या कौन किन चीज़ों पे डिस्कशन होता है। नाउ ये है वैक्सीन के ऊपर, कोरोना वैक्सीन। कोरोना वैक्सीन पे क्या है, कोरोना वैक्सीन पे मैं आपको बता दूं, ये कह रहे हैं कि कोरोना का जो वैक्सीन है ये एक रिले की तरह है, एक ये इंडिविजुअल रेस की तरह नहीं है। रिले रेस में क्या होता है कि एक बैटन जिसे बोलते हैं, बैटन लेके दौड़ते हैं या डंडा आप जो भी कह लीजिए, उसको लेके दौड़ा जाता है और 100 मीटर के बाद आप दूसरे आदमी को पकड़ाते हैं, फिर दूसरा 100 मीटर के बाद तीसरे को, फिर उसके उस तरह, और 400 मीटर रिले में पूरे 400, मतलब एक चार आदमी दौड़ेंगे और कुछ कुछ दूरी के बाद में दूसरे को पकड़ाएंगे। उसी तरीके से जो कोरोना वैक्सीन है वो तीन या चार जो इसके, इसके स्टेजेस हैं वो किस तरीके से, वो इस तरीके से है कि जब पहला स्टेज कंप्लीट हो जाएगा तो उसका आउटपुट सेकंड स्टेज को दिया जाएगा, फिर वो उसको लेगा, उस पर काम करेगा और उसका जो आउटपुट निकलेगा दूसरे स्टेज का, then it will pass it to the third stage, like that. So writer is saying कि एक रिले की तरह है ये, और इसमें हर स्टेज, ये बहुत ज़रूरी है कि हर स्टेज सही तरीके से जाना चाहिए, जैसे तरह बैटन गिरना नहीं चाहिए। Now what he is saying, ये ये कह रहे हैं कि जो डब्ल्यू एच ओ के डायरेक्टर है उन्होंने ये कहा है कि हमें इस फिलॉसफी में बिलीव करना है कि जो वैक्सीन भले ही थोड़ा लेट आए लेकिन इफेक्टिव वैक्सीन आनी चाहिए। और फिर इन्होंने दिया कि जो वैक्सीन है it should be available to some people in all countries rather than all people in some countries. मतलब कुछ लोगों को हर देश में दवाई मिल जानी चाहिए, ऐसा नहीं होना चाहिए कि सिर्फ कुछ देशों में सब आदमी को मिल गया, अमेरिका में, रशिया में सब आदमी को दवाई मिल गया लेकिन बाकी देशों में किसी को नहीं मिला, ऐसा नहीं होना चाहिए। तो इस तरीके से वैक्सीन डेवलपमेंट होना चाहिए। इससे पहले मैं वैक्सीन नेशनलिज्म की बात कर चुके हैं, वैक्सीन राष्ट्रवाद जिसे बोलते हैं, उसके बारे में I have already talk. So vaccine nationalism भी की भी होड़ मची हुई है। इसका मतलब ये है कि कौन सी कंट्री पहले बना लेगी वैक्सीन, इसकी भी होड़ मची हुई है। सो डब्ल्यू एच ओ के डायरेक्टर ये कह रहे हैं कि इसके चक्कर में गलत वैक्सीन या गलत उसके आउटपुट नहीं आने चाहिए। Now what else is saying? Is saying कि जब ये वैक्सीन का निर्माण होगा, जब बढ़ेगा वैक्सीन का प्रोडक्शन, तो इनिशियल कॉस्ट काफ़ी ज़्यादा हाई रहेगा, लेकिन जैसे जैसे लोगों तक वैक्सीन पहुंचते जाएगा, जितनी जितनी इसकी खपत और ख़रीदारी होगी, वैसे वैसे इसका रेट जो है कम होता चला जाएगा। सो इनिशियली गवर्नमेंट को सपोर्ट करना पड़ेगा वैक्सीन की कॉस्ट को। फिर ये बात ये कह रहे हैं कि भारत में, भारत में कैसे हम इस, इस वैक्सीन्स को पहुंचाएंगे गांवों तक और शहरों तक। सो राइटर ये कह रहे हैं कि इंडिया में, इंडिया में बहुत अच्छा एक्सपीरियंस है, जो ट्यूबरक्लोसिस है, जो टीबी हो गया या छोटे बच्चों को जितने भी टीका लगते हैं, वैक्सीन लगते हैं, उसका एक ऑलरेडी मैकेनिज्म बना हुआ है, चाहे आशा बहू के थ्रू हो, एक बहुत अच्छा मैकेनिज्म बना हुआ है। उसी मैकेनिज्म को इस्तेमाल करना है इंडिया को और इस वैक्सीन को भी लोगों तक पहुंचाने के लिए। फिर ये कहते हैं कि भारत के प्रत्येक नागरिक तक ये वैक्सीन पहुंचना चाहिए और समय-समय पर जब जब ये वैक्सीन ज़रूरी हो उन तक पहुंचना चाहिए। और फिर ये कह रहे हैं कि एक बहुत बड़ा टास्क होने जा रहा है, आने वाले दिनों में एक बहुत बड़ा टास्क होगा इस वैक्सीन को बनाना, उसको स्टोर करना, उसको गांव-गांव तक पहुंचाना और सही ढंग से उसको लगाना, और इंडिया को इसके लिए रेडी रहना पड़ेगा और हम सभी को इसमें सही ढंग से, अ, अपना पार्टिसिपेशन देना पड़ेगा। सो ठीक आर्टिकल था, लेकिन ऑलरेडी कई जगह बार कवर हो चुका है ये। ना ये एक आर्टिकल है, अनदर आर्टिकल, ये लोकल गवर्नेंस के ऊपर है। बहुत ज़्यादा जो पॉलिटिकल साइंस के हैं या पबेड के हैं बहुत ज़्यादा इफेक्टिव नहीं है, लेकिन शॉर्ट में आपको बता देता हूँ। ये शुरू करते हैं अपना आर्टिकल अन्ना हज़ारे से कि किस तरीके से अन्ना हज़ारे 2011 में धरने पे बैठे थे और जन लोकपाल की बात उस समय हुई थी। वो धरना ख़त्म हो गया, लेकिन जन लोकपाल और ये अभी तक कहीं सही ढंग से इम्प्लीमेंट नहीं हुआ है। फिर ये बात करते हैं कि किस तरीके से जो इलेक्शन है वहाँ पे पैसे के ऊपर इलेक्शन होने लग गए हैं, जिसके पास जितना ज़्यादा पैसा है उतना ज़्यादा इलेक्शन मैनेज करता है। फिर ये बात करते हैं जो इलेक्शन सिस्टम्स हैं, बात करते हैं कि यूएस में प्रेसिडेंशियल सिस्टम है और इंडिया में पार्लियामेंट्री सिस्टम है, दोनों ही सिस्टम में कमियां हैं। तो इसके बारे में बात करते हैं कि कोई परफेक्ट सिस्टम अभी तक डिवाइस नहीं हो पाया है, इस लाइन पे बात करते हैं। फिर वो बात करते हैं कंडक्ट ऑफ इलेक्शन कि किस तरीके से इलेक्शन को इम्पार्शियल रूप में कराया जाना चाहिए। फिर वो एक मानसिकता की बात करते हैं। कौन सी मानसिकता की बात कह-, करते हैं? ये कह रहे हैं कि जब लोग चुन के जाते हैं, फॉर एग्जांपल इंडिया में जब एमपीज़ को आप चुन के भेजते हैं, सांसद को चुन के आप दिल्ली भेजते हैं, सो वो जाते हैं वहाँ पे पूरे देश के लिए काम करने के लिए। कोई बॉम्बे से चुन के जा रहा है, कोई दिल्ली से चुन के जा रहा है, कोई कैलकाटा से चुन के जा रहा है, तो ये सभी जा रहे हैं इंडिया के लिए काम करने के लिए। लेकिन फिर ये क्या कह रहे हैं कि होता ये है कि वो अपने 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 लोकल क्षेत्र के लिए काम करने लग जाते हैं। जो मुंबई का है वो मुंबई की सिर्फ डेवलपमेंट हो, मुंबई को ज़्यादा पैसा मिले उसकी बात करेगा। दिल्ली वाला चाहेगा कि दिल्ली में सारा पैसा चला जाए, कैलकाटा वाला चाहेगा कोलकाता वाला कि वहाँ पैसा जाए, साउथ से कोई चेन्नई से जीत के आ रहा है तो वो चाहेगा कि सारी स्कीम्स और ज़्यादा से ज़्यादा प्रोजेक्ट्स साउथ में जाए। अगर वो ऐसा नहीं करेंगे तो हो सकता है कि अगली बार वो इलेक्शन ही न जीत पाए, अगर अपने कॉन्स्टिट्यूएंसी की बात नहीं करेंगे तो। सो ये कह रहे हैं कि इस तरीके की खामियां हैं कि आप चुन के जाते हैं देश के लिए, लेकिन अगला इलेक्शन जीतने के लिए या फ्यूचर के लिए आप अपने लोकल पॉलिटिक्स वहाँ पे करने लग जाते हैं। So this is one good point which the writer has given. And another point what is giving is that talking about internal democracy, जो पॉलिटिकल पार्टीज़ हैं उनके अंदर इंटरनल डेमोक्रेसी का बढ़ावा देना वो भी इंपॉर्टेंट है। That is another point is saying. फिर वो बात कर रहे हैं लोकल गवर्नेंस की। Local governance means what? Seventy third constitutional amendment and seventy fourth, जिसके थ्रू जो पंचायती राज है और म्यूनसिपैलिटी है जो उनको एम्पावर किया गया था। सो what he is saying कि जो गवर्नेंस है वो लोकल गवर्नेंस पे ज़्यादा फोकस होना चाहिए, क्योंकि अगर छोटे-छोटे टुकड़े होंगे तो उनको ज़्यादा बेहतर होगा, क्योंकि एक बड़े सिटी में भी अगर अलग-अलग एरियाज़ है तो उन एरियाज़ में सबकी प्रॉब्लम्स अलग-अलग है। तो कहीं नाली बनना ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, तो कहीं बा-, बांध बनना, डैम बनना इंपॉर्टेंट है, तो कहीं पे बिजली का काम होना ज़रूरी है। तो ऐसे में जो पैसा है वो उस क्षेत्र को दे देना चाहिए। एक शहर के अंदर भी मोहल्ले वाइज उसको कस्बे वाइज बांट देना चाहिए और उस कस्बे की जो इंपॉर्टेंट प्रॉब्लम है उस पैसे से उनको सॉल्व करना चाहिए, क्योंकि वहाँ पे वो रिक्वायर्ड है। हो सकता है कि किसी कस्बे में ऑलरेडी तीन चार स्कूल हो तो वहाँ स्कूल की ज़रूरत नहीं है, लेकिन हो सकता है कि उनको सड़क की ज़रूरत हो। तो एक अगर पॉलिसी बन के जाती है कि नहीं आपको स्कूल ही बनाना है हर जगह, तो आपका वो पैसा ऑलरेडी तीन चार स्कूल है, फिर पांचवा स्कूल बिना काम का बनेगा। तो राइटर ये कह रहे हैं कि अगर आप पैसा दे देंगे लोकल गवर्नमेंट्स को, उस कस्बे के लोगों को दे देंगे जो वहाँ की पंचायत है, वहाँ की म्यूनसिपैलिटी, सो वो पैसा वो जहाँ की ज़रूरत है उस पर खर्च करें। सो ये ठीक है, दो चार पॉइंट इसमें कई अच्छे हैं, आप ऑलरेडी आप कई लोगों को पता होगा, नहीं पता है तो इसको लिख लेंगे। इंपॉर्टेंट चीज़ें बता देता हूँ। Seventy third, seventy fourth constitutional amendment आपको ध्यान रहे, उसके अलावा शेड्यूल सिक्स, शेड्यूल फाइव आपको ध्यान रहे, क्योंकि वो और आर्टिकल थ्री सेवेंटी वन वो आपको ध्यान रहे, क्योंकि ये, ये सभी लोकल गवर्नेंस या लोकल काउंसिल से रिलेटेड है। That's all. फिर ये आ गया आर्टिकल जिसकी मैंने शुरू में बात की थी, नॉन अलाइनमेंट, नॉन जो मूवमेंट है, नॉन अलाइनमेंट मूवमेंट, उसके ऊपर। नाउ ये क्या है नॉन अलाइनमेंट मूवमेंट? ये एक कॉन्सेप्ट है जो आज़ादी के बाद में 1950s के बाद में ये कॉन्सेप्ट एग्जिस्टेंस में आया था। इसमें हुआ क्या था? इसमें हुआ ये था कि 1950 सेकेंड वर्ल्ड वॉर के बाद से पूरी दुनिया दो धुर में बंटने लगी। कौन कौन सी? एक अमेरिका लेड बाय कैपिटलिस्ट और एक कम्युनिस्ट हो गए रशिया, जो उस समय यूएसएसआर हुआ करता था। वहाँ पे कम्युनिस्ट गवर्नमेंट थी, कम्युनिस्ट उनकी सोच थी। आप लिखेंगे इसमें, आप कमेंट में लिखेंगे कैपिटलिज्म, सोशलिज्म, कम्युनिज्म, इसमें क्या क्या डिफरेंस है। आप तीनों को डिफाइन करेंगे, कैपिटलिज्म, सोशलिज्म, कम्युनिज्म, इनमें क्या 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 डिफरेंस है, ये आप आप लिखिए। तो इससे ये ज़रूरी है आपको इंटरनेशनल रिलेशन समझने के लिए और कुछ हद तक, काफ़ी हद तक आपको इकोनॉमी समझने के लिए भी इन तीनों का डिफरेंस आपको पता होना चाहिए। और ये आपकी जो हिस्ट, पूरी हिस्ट्री है, खासकर फर्स्ट वर्ल्ड वॉर के बाद से, वो पूरी इन्हीं धुरियों पे घूमती है, इन ये इन कॉन्सेप्ट्स के ऊपर। सो बेटर है कि आप इसके बारे में थोड़ा रिसर्च करिए, आप लिखिए, और नहीं आता है तो फिर मुझे बताइए, मैं फिर कल बताऊंगा। ना इसको हम टेकअप करते हैं next. I was talking about non alignment movement. Non aligned movement की हम बात कर रहे हैं। नॉन अलाइंड मूवमेंट में क्या हुआ कि जब पूरी दुनिया, रशिया जो उस समय यूएसएसआर था और अमेरिका में बढ़ गया, तो जो कंट्रीज़ 1950s के बाद में आज़ाद हुई, कहाँ से आज़ाद हुई? सेकंड वर्ल्ड वॉर के बाद में जो यूरोपियन कंट्रीज़ थी वो काफ़ी कमज़ोर हो गई। फ्रांस, इंग्लैंड, ये सभी कमज़ोर हो गए, स्पेन, पोर्टुगल, ये सभी कमज़ोर हो गए। तो इनकी जो कॉलोनीज थी एशिया में, अफ्रीका में, वो सभी आज़ाद होना शुरू हो गई। सो उसमें भारत भी आज़ाद हुआ, अफ्रीका के तमाम कंट्रीज़ आज़ाद हुई। उनके बाद आज़ादी के बाद में इन्होंने ये डिसीज़न लिया कि या ना ही तो अमेरिका की तरफ अलाइन करेंगे ना रशिया की तरफ अलाइन करेंगे, और किसी का हम पक्ष नहीं लेंगे। और उसके बाद में नॉन अलाइंड मूवमेंट जो है उसका गठन किया गया। भारत उसमें, भारत, टर्की, ये लोग इंपॉर्टेंट पार्ट उन्होंने, इजिप्ट, उन्होंने इंपॉर्टेंट पार्ट इसमें निभाया था, नॉन अलाइनमेंट जो मूवमेंट था उसमें। सो, उसके बाद में ये हुआ कि अब वो ये बात कहते हैं कि जो नॉन अलाइनमेंट मूवमेंट था उस समय का, वो उस समय के लिए ठीक था, लेकिन धीरे धीरे जब नाइन्टीज़ नाइन्टीज़ में, 91 में जब यूएसएसआर बट गया, पंद्रह कंट्रीज़ में बट गया। अभी तीन चार दिन पहले मैंने ये कवर किया था कि यूएसएसआर, आप, मैंने कंट्रीज़ ही बताया था, तो चार दिन पहले का अगर आप देखेंगे वीडियो तो उसमें आपको मैंने सब कुछ बताया। जब मैंने आपको एससीओ भी समझाया तो उसमें मैंने समझाया था कि यूएसएसआर पंद्रह कंट्रीज़ में बट गया, उसमें कजाकिस्तान, किर्गिस्तान, ये सभी, बेलारूस, ये सभी कंट्रीज़ आज़ाद हुई यूएसएसआर से हुई थी। उसके बाद से रशिया की पावर कमज़ोर पड़ गई और अमेरिका जो है अकेला महाशक्ति रह गया। सो अभी ये कह रहे हैं कि अभी का जो वर्ल्ड है वो अमेरिका ओरिएंटेड है। सो उसके बाद ये हुआ नाइनटीन नाइन्टीज़ के बाद में जो नॉन अलाइंड मूवमेंट था वो अपने आप ही धीरे धीरे एग्जिस्टेंस से चला गया और उसके बाद अलग अलग स्ट्रेटजिक इंटरेस्ट बने। स्ट्रेटजिक इंटरेस्ट से ये है कि अमेरिका की तरफ लोग अलाइन होते चले गए और कुछ लोगों ने एंटी यूएस अपने ब्लॉक्स बना लिए। ना फिर ये बात करते हैं चाइना का कि जिस तरीके से चाइना का राइज हुआ, फिर चाइना ने भी काफ़ी अपना जो इन्फ्लुएंस है, स्पेयर ऑफ इन्फ्लुएंस वो बढ़ाया है, चाहे वो अफ्रीका में हो या फिर एशिया में हो, चाइना का काफ़ी इन्फ्लुएंस उससे बढ़ता चला गया है। ना अभी वो ये बात करते हैं कि इस पूरे स्ट्रेटजिक जो ये है स्ट्रेटजी जो अभी सिचुएशन है, इस सिचुएशन में यूएसएसआर की जगह धीरे धीरे चाइना ने ले लिया है। और उससे ये हुआ है कि जो नेटो वगैरह बने थे, जो अमेरिका ओरिएंटेड कंट्रीज थी, उनकी भी आवश्यकता ज़्यादा नहीं रह गई है। फिर ये राइटर ये कह रहे हैं कि इस समय पे इंडिया इंडिया की पोजीशन की बात करते हैं कि इंडिया की क्या पोजीशन है। इंडिया की पोजीशन ये बात कहते हैं कि इंडिया की बड़ी यूनिक सिचुएशन है। इंडिया सी भी है, समंदर भी है और कॉन्टिनेंटल लैंडमास भी है। कॉन्टिनेंटल लैंडमास का मतलब क्या है कि वेस्ट में पाकिस्तान है और नॉर्थ और ये और ईस्ट में चाइना है। सो उसको देखने के लिए भारत ने क्या किया, उसको देखने के लिए भारत ने चाइना को टैकल करने के लिए भारत ने लुक ईस्ट पॉलिसी लेके आए। लुक ईस्ट पॉलिसी क्या है कि साउथ ईस्ट एशिया में और ईस्ट एशिया और पैसिफिक ने भारत ने नए नए अपने स्ट्रेटजिक ग्रुप्स बनाए और वहाँ पे south east Asia Asian countries के साथ में भी काफ़ी ट्रीटीज़ की, ट्रेड जो एग्रीमेंट है वो किए चाइना को टैकल करने के लिए। उसी के साथ में पाकिस्तान को चेक करने के लिए बाकी जो कंट्रीज़ थे, ईरान है, अफगानिस्तान है, उनके साथ में अच्छे रिलेशंस कायम किए हुए हैं। नाउ इसी तरीके की पूरी बात है इंटरनेशनल रिलेशन से रिलेटेड। और ये बात ये कह रहे हैं कि इसमें जो इम्पोर्टेंट होने जा रहा है, ये इम्पोर्टेंट होने जा रहा है कि इस टाइम पे कोई सिंगल जो है वो महाशक्ति नहीं रह गया है। एक टर्म का वो इस्तेमाल कर रहे हैं। कौन सा टर्म का इस्तेमाल कर रहे हैं? वो कह रहे हैं कि militarily unipolar, economically multipolar and politically confused. अभी की जो सिचुएशन है वो कैसी है? मिलिट्री यूनिपोलर, मतलब मिलिट्री रूप में देखें तो एक महाशक्ति है, इकोनॉमिक रूप में देखें तो कई महाशक्ति है, और पॉलिटिकल रूप में कंफ्यूज है सब। क्यों कंफ्यूज है? कि ये पता ही नहीं है कि किस तरफ अलाइन करना है या क्या, कैसे जो है वर्ल्ड को आगे लेके जाना है। सो राइटर ये कह रहे हैं। फिर इंडिया के लिए क्या कह रहे हैं? इंडिया के लिए सारी सिचुएशन, रशिया हो या चाइना हो, ये सारी सिचुएशंस को देखते हुए ये कह रहे हैं कि भारत का नेक्स्ट ईयर जनवरी 2021 में यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल में दो ईयर का टर्म शुरू होने जा रहा है। जो नॉन परमानेंट मेंबर्स हैं उनका वो टर्म शुरू होने जा रहा है। तो भारत की बहुत बड़ी जिम्मेवारी रहेगी कि सही ढंग से रिस्पॉन्सिबल रूप से इसको कैरी करे और अपने स्ट्रेटजिक इंटरेस्ट देखते हुए बायलेटिक बायलैटरल पार्टनरशिप करे, जो भारत की फॉरेन पॉलिसी और इंटरनेशनल रिलेशन के लिए इम्पोर्टेंट है।
So that is one part clear, मैंने आपको पूरा बता दिया। अच्छा ये आर्टिकल था और, uh, इम्पोर्टेंट ये था कि इससे रिलेटेड क्वेश्चंस ऑलरेडी मैंने आपको पूछ सका था, पूछ चुका था। ओके, नेक्स्ट will see क्या है नेक्स्ट। नेक्स्ट है ये पार्लियामेंट्री स्टैंडिंग कमेटी के ऊपर। तो इसमें क्या है, पार्लियामेंट्री स्टैंडिंग कमेटी है जो एक्सटर्नल अफेयर्स की, uh, उन्होंने क्वेश्चन रेज किया था line of actual control LAC के ऊपर। तो उसमें ये सिक्योरिटी के नाम पे उसमें क्वेश्चंस पूछने से, अ, मना कर दिया गया। मैंने आपको ये बताया था कि जो लोकसभा स्पीकर है और राज्यसभा के जो चेयरमैन हैं, उन दोनों ने ये कह चुके हैं कि जो पार्लियामेंट्री स्टैंडिंग कमेटी है, कोई भी ऐसे इश्यूज जो कोर्ट में चल रहे हैं या नेशनल इंटरेस्ट के अगेंस्ट हैं, उनको टेकअप नहीं करेंगे। ये बता दिया आपको। ये एक न्यूज़ थी, ऑलरेडी आप फॉलो कर रहे होंगे कि पांच जो अरुणाचल प्रदेश के यूथ हैं, जो लड़के थे, वो चाइनीज़ आर्मी ने उनको किडनैप कर लिया था। तो अब ये न्यूज़ है उसमें दैट वो चाइना में ही हैं और उनके हैंडओवर की कार्रवाई ऑलरेडी चल रही है। नेक्स्ट क्या है, नेक्स्ट है, मैंने आपको ये बताया था शुरू में, जो एस जयशंकर हैं एक्सटर्नल अफेयर्स मिनिस्टर, वो एससीओ की मीटिंग के लिए जा रहे हैं। कहाँ जा रहे हैं? मॉस्को जा रहे हैं, और वहाँ पे उनके जो काउंटर पार्ट है वांग यी, उनसे उनकी बातचीत होने वाली है। So China, China related issues बहुत रहेंगे। ये, ये एक है फॉरेस्ट से रिलेटेड, जो चार धाम, ये न्यूज़ है कि चार धाम में जितने भी चार धाम हैं, केदारनाथ, बद्रीनाथ, गंगोत्री, यमुनोत्री, तो इनकी तरफ जो रास्ता जाता है उस, उन रास्ते को चौड़ा करके बड़ा रास्ता बनाने की बात हुई थी, रोडों को चौड़ा करने के लिए। सो इसको टैकल, इसको जो है चैलेंज किया गया था और चैलेंज एनजीटी में किया गया था, नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल में किया गया था, और नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल ने गवर्नमेंट के फेवर में दिया था जजमेंट। अब सुप्रीम कोर्ट में ये मामला गया था, तो सुप्रीम कोर्ट ने ये कहा कि 2018 में जो सर्कुलर जारी किया गया है उसको फॉलो करेंगे। मतलब न्यूज़ ये है बेसिकली एनवायरनमेंट रिलेटेड कि पहाड़ है वहाँ पे, पहाड़ों में पहाड़ काट के रोड चौड़ा कर रहे हैं केदारनाथ, बद्रीनाथ, गंगोत्री, यमुनोत्री के लिए। सो उसमें एनवायरमेंटल, अ, के जो इम्पैक्ट है उसको देखते हुए ये रोड चौड़ीकरण का काम करना है, ऐसा सुप्रीम कोर्ट ने ऑब्जर्व किया है 2018 के गाइडलाइन को फॉलो करते हुए। Then ये न्यूज़ है रशिया से। रशिया मैं आपको ऑलरेडी बता चुका हूँ कि वहाँ पे मॉस्को में काफ़ी एक्टिविटीज़ चल रही है। तो वहाँ के जो डिप्लोमेट हैं उन्होंने कहा है कि वो चाहेंगे कि भारत और चाइना जो है परस्पर बातचीत से अपने इश्यूज़ को सॉल्व करें। So China is trying to play important role. फिर दूसरा एक न्यूज़ इसमें उन्होंने दिया है कि जो एस फोर हंड्रेड, अ, सिस्टम है, मिसाइल है, वो इंडिया को डिलीवर क-, करने के लिए रशिया काम कर रहा है। सो ये, ये भी देखिए, यही डिप्लोमेसी होती है। एक तरफ तो चाइना से भी बात करते हैं, दूसरी तरफ एस फोर हंड्रेड डिलीवर भी इंडिया को हथियार भी दे रहे हैं। तो दोनों ही चीज़ें कर रहे हैं, शांति के लिए भी कह रहे हैं और हथियार भी सप्लाई कर रहे हैं। So that is called diplomacy. वही चीज़, अ, इंडिया भी आगे बढ़ा रही है। ये एक है न्यूज़, चाइना में सक्-, जो सेलिब्रेट किया जा रहा है वायरस, कोरोना वायरस से लड़ाई जीत ली गई है, इस तरीके का सेलिब्रेशन वहाँ पे किया जा रहा है। और ये कहा गया है कि चाइना जो है, चाइना ने बहुत अच्छा परफॉर्मेंस और बहुत सही ढंग से कोरोना वायरस को टैकल किया है। लेकिन कितने आंकड़े थे एग्जैक्टली चाइना के, this is not very clear.
ये न्यूज़ है अगेन रशिया जो फॉरेन मिनिस्टर हैं उन्होंने ऑफर किया है किस चीज़ के लिए, मेडिटेरेनियन में साइप्रस और ग्रीस के बीच में मध्यस्थता करने के लिए। मैंने आपको ऑलरेडी बता चुका हूँ, मेडिटेरेनियन सी में साइप्र, ग्रीस, ये टर्की और ग्रीस के बीच में झगड़ा चल रहा है और वहाँ पे किसको लेकर झगड़ा चल रहा है, जो मेडिटेरेनियन सी में जो नेचुरल गैसेस के भंडार हैं उनको लेके झगड़ा चल रहा है। सो उसमें जो रशियन फॉरेन मिनिस्टर है कहा है कि रशिया उसमें मध्यस्थता यानी कि मेडिएशन कर सकता है। ये है जापान के जो बताया था मैंने आपको, जापान के जो थे government prime minister Shinzo Abe, उन्होंने रिज़ाइन कर दिया गया था bad due to bad health. तो उनके जो उनको जो रिप्लेस करेंगे उनके लिए कैंपेन चलाया जा रहा है। सो एक सिंपल न्यूज़ थी। फिर यहाँ पे एक न्यूज़ है कि जो ग्लोबल इकोनॉमी वो कॉन्ट्रैक्ट करने वाली है, मतलब ग्लोबल इकोनॉमी जो कम होगी, रिसेशन होगा उसमें, लेकिन चाइना की जो इकोनॉमी है 2.7% वो ग्रो करेगी। क्यों ग्रो करेगी? बेसिकली उनका एक्सपोर्ट ग्रो किया हुआ। एक्सपोर्ट क्यों? क्योंकि कोरोना के टाइम पे भी जितने भी सामान थे, पीपीई किट से लेके मशीन से, वेंटिलेटर्स हैं, चाइना ने खूब सप्लाई किया है। तो चाइना ने जो सप्लाई किया है उसी का फ़ायदा वो उठाना चाहेंगे। So that's all, that's all for today current affairs. आप जो पॉइंट्स थे आज उसके आप उस पर सोचिएगा, जो इंडिया चाइना के जो इशू हैं उसमें थोड़ा डिटेल में आप देखिएगा। कल मैं आपको इंडिया चाइना से रिलेटेड उस पर इश्यूज, उस पर जो है क्वेश्चंस पुट अप करूंगा मेंस का। सो आज आप उसको प्रिपेयर कर लीजिए, थोड़ा स्टडी कर लीजिए, एक्सपेक्टेड क्वेश्चंस में हो सकता है वो कभी भी। Okay friend.